Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आज मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण और संवेदनशील विषय पर बात करने जा रहा हूं, जो आपको सोचना होगा कि यदि हमारे जीवन में निरंतर ऐसा चलता रहा तो आने वाले समय पर हम लोग भावना, करुणा, प्रेम, प्यार, इन सभी चीज़ों से दूर हो जाएंगे और हमेशा अपने मन में एक अकेलापन महसूस करेंगे। जैसे जैसे देश का विकास और Technology में निरंतर परिवर्तन आ रहा है, उसके साथ साथ हम भी Technology में इतना इन्वॉल्व होते जा रहे हैं कि हम ये नहीं समझ पा रहे कि हमारा मनुष्य से मनुष्य का क्या संबंध है। अगर मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से लूं, एक ही कमरे में बैठे हुए परिवार में ये देखा गया है कि माँ के हाथ में अलग फ़ोन है, बेटे के हाथ में अलग फ़ोन है, पिता अलग फ़ोन पर बिजी है और पुत्र अलग फ़ोन पर, और दादा दादी अलग बैठे हुए हैं। वहाँ पर सभी लोग हजारों संख्या में लोगों के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन पारिवारिक समन्वय, भावनाएं, करुणा, एक दूसरे के प्रति प्यार, ये निरंतर घटता जा रहा है। हमने देखा होगा कि हम में से बहुत सारे लोग जब सुबह उठते हैं तो सबसे पहले कोशिश करते हैं कि व्हाट्सएप पर कौन-कौन से मैसेज आए इसको देखें। व्हाट्सएप पर अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस करने के लिए हम बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे I miss you, I love you, wish you a very very happy birthday, wish you a very very happy new year. क्योंकि हम लोगों ने अपने मन में एक मानसिकता पैदा कर ली है कि हम निरंतर machine का प्रयोग करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे संबंध विच्छेद हो रहे हैं, जिसकी वजह से हमारे संबंध धीरे-धीरे कमजोर पड़ते जा रहे हैं। हम में से बहुत सारे लोग जिनके फेसबुक पर 5000 से ज़्यादा दोस्त हैं, लेकिन उसके बावजूद वो फिर भी अपने आप को अकेला महसूस करता है, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रॉनिक युग में जी रहे हैं और धीरे-धीरे वो इलेक्ट्रॉनिक प्रभाव, वो डिजिटल प्रभाव हमारे जीवन पर निरंतर पड़ता जा रहा है। मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी से निवेदन करता हूं कि अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के साथ, अपनी family के साथ अपने रिलेशन को इलेक्ट्रॉनिकली मजबूत ना करें, डिजिटली मजबूत ना करें, बल्कि हर सेलिब्रेशन को मिलकर साथ में मनाएं, एक दूसरे की भावनाओं को समझें, प्रेम को समझें, गुस्सा को समझें। मतलब जितना ज़्यादा हम लोगों के साथ इन्वॉल्व होंगे उतना ज़्यादा हमें मानसिक संतुष्टि और सुख प्राप्त होगा। आपने देखा होगा बहुत बड़े-बड़े फिल्म स्टार जब एक लेवल पर पहुंच जाते हैं तो वो लोग अपने आप में अकेलापन महसूस करते हैं। अपने आप में उनको इतना अकेलापन महसूस होता है कि कई बार जिससे वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। 5000 से ज़्यादा लोग फेसबुक पर दोस्त होने के बावजूद भी लोग डिप्रेशन के शिकार हैं, लोग अकेलेपन के शिकार हैं, लोग अपनी भावनाओं को इलेक्ट्रॉनिकली व्यक्त करने के बाद भी मन में वो सेटिस्फैक्शन प्राप्त नहीं कर पा रहे जो सेटिस्फैक्शन उनको मिलना चाहिए। आप अपने दोस्तों के साथ मिलें, जितना ज़्यादा आप लोगों से मिलेंगे उतने आपके संबंध मधुर होंगे, क्योंकि हम जाने अनजाने में अपने आप को एक ऐसे युग की तरफ ले जा रहे हैं जहां पर करुणा, प्रेम, प्यार, भाव, भावनाएं, सुख, दुख की कोई अहमियत नहीं रह जाती। अगर हम फेसबुक पर देखें तो बहुत सारे लोग लिखते हैं कि आई लव यू जान, I miss you friend, wish you a very very happy birthday, wish you a happy anniversary, wish you a happy Diwali, wish you a happy Holi. लेकिन धीरे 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 इस इलेक्ट्रॉनिक युग में हम अकेलेपन का शिकार हो रहे हैं। जब भी अपने परिवार के साथ बैठें, जब भी अपने माता-पिता के साथ बैठें, जब भी अपने बच्चों के साथ बैठें, जब भी अपने मित्रों के साथ बैठें, जब भी सामाजिक रिलेशन में बैठें, तो सबसे महत्वपूर्ण बात है वहां आपका रिलेशन इलेक्ट्रॉनिकली या डिजिटली नहीं होना चाहिए। अपने आप को शत प्रतिशत उन लोगों के साथ इन्वॉल्व करें, उनकी भावनाओं को समझें, उनकी बात को सुनें, समझें, उन पर विचार करें और अपने relationship को और मजबूत बनाएं। फ्रेंड्स, मैं पूछना चाहता हूं आप लोगों से एक सवाल कि आप अपनी लाइफ में gadgets का इस्तेमाल कर रहे हैं या जाने अनजाने में gadgets आपका इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि मेरे परिवार में, मेरे relationship में, मेरे फ्रेंड सर्कल में, मेरे बिजनेस सर्कल में ये इंफॉर्मेशन किसी के काम की हो सकती है और उसकी लाइफ को gadget interference से ज़्यादा ह्यूमन इंटरफेरेंस पर ला सकती है, तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और कमेंट में मुझे बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। तो आइए हम सब लोग मिलकर एक प्रण लेते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक युग का प्रयोग एक सीमित मात्रा में करें ताकि आप एक खुशी, खुशहाल और सामाजिक जीवन अच्छे तरह से जी सकें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहें, मस्त रहें और जीवन में हमेशा व्यस्त रहें।